अरे टिप्सन दादा, हम और रोप हीरो ने बहुत दिनों से एक मिशन कंप्लीट नहीं किया है। आप एक काम कीजिए, आप कोई सा भी एक मिशन दे दीजिए।
अरे हाँ टिप्सन दादा, आज एविल रोप हीरो पहली बार सही बात बोला है। आप हमें एक मिशन दे दीजिए।
अच्छा तो ठीक है रोप हीरो, तुम बोल रहे हो इसलिए मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ, वरना ये एविल रोप हीरो की तो बात मैं कभी नहीं मानता। अच्छा तो सुनो, तुम लोग को सबसे पहले कसीनो के पास जाना और उसके पीछे तुम्हें एक बोट मिलेगा। उस बोट पे जो सबसे पहले चढ़ जाएगा वही आज का इस मिशन का विनर होगा। तो लो, मैंने सबसे मस्त मिशन तुमको बता दिया, अब तुम लोग जा सकते हो।
अरे हाँ टिप्सन दादा, अब हम लोग जा रहे हैं।
आइए टिप्सन दादा, इस मैच को स्टार्ट करते हैं।
अरे एविल रोप हीरो के बच्चे, आज तो मैं तुझे इस मैच को जीतने ही नहीं दूँगा। देखना, मैं तो हर, लगातार हर मैच जीतते ही आया हूँ, लेकिन ये मैच तुझे आज बिल्कुल नहीं जीतने दूँगा मैं।
अरे रोप हीरो, भले मैं तेरे से हर मैच हारता हूँ, लेकिन आज का ये मैच तो मैं ज़रूर जीतूंगा, क्योंकि मैं इस बॉल को चलाने में एक्सपर्ट हूँ और ये बॉल को तो मैं बहुत अच्छे से चलाता हूँ।
अच्छा तो ये देखा एविल रोप हीरो, मैं तो कसिनो के पास भी आ गया।
अच्छा तो कोई बात नहीं रोप हीरो, मैं भी ज़्यादा पीछे नहीं हूँ, मैं भी तेरे पास ही पहुँच गया हूँ। ये देखो, तू भी बिल्कुल मेरे पास ही है। अब चलो ऊपर चलते हैं हम लोग फटाफट से।
और ये लो एविल रोप हीरो के बच्चे, मैं तो आ गया अब यहाँ पर। अब फटाफट से मुझे उस बोट को ढूंढना है, पता नहीं टिप्सन दादा ने उस बोट को कहाँ रखा है। चलो हम लोग फटाफट से उस बोट को ढूंढ के आते हैं।
अरे यार, पता नहीं ये रोप हीरो कहाँ भाग गया, मैं भी इसके पीछे चलता हूँ। ये रहा, अगर मैं इसे नहीं पकड़ पाऊंगा तो बोट ही मेरे से पहले ढूंढ लेगा। ओ भाई साहब, लगता है इसे बोट मिल गया है और ये तो बोट के पास भी पहुंच गया।
एविल रोप हीरो, आज तुम फिर से हार गए और रोप हीरो फिर से जीत गया।